हेलो फ्रेंज विल्कम बैक टो माई चैनल मैं खुशिम और आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है फ्रेंज और आज मैं बात करूंगी ऐसी बहुत सारी इंडूर प्लान्स जो की बीना धूप के बीना केर की आसाने से अपकी घर के अंदर चल जाती है और अगर चैनल पे न तो सबसे पहला जो नाम है फ्रेंज यह है जो लाकी बैंबो है लाकी बैंबो यह बहुत ही खुबसरत प्लांट है एकदम ग्रीन है और एवर ग्रीन प्लांट है अब पाने भी इसको गुरू कर सकते हूँ कि दूसरा है यह खूर है कि द आंच चोटी सी यह उझ्य बैंट उठी ग्रीम है तो इसको भी अभ्याव अगर लगाते हो उच्छे सी चल जाती है है बहुत अच्छी खुबसरत देखो से कलर कॉम्बिनेशनट आप देख सकते को बहुत खुबस्रत प्लांट है बिना कैर के बिना धूब के यह आसाने से ग्रोव हो जाते हैं यह कैलाडियम की और एक वराइटी है फैंस और बहुत है खुबस्रत प्लांट है इसको भी आप अपने घर पे ग्रोव कर सकते हूं इसको साफ करो तो आपके जो पत्या है वो देखेंगे प्लांट प्लांट है इसको अपने घर पे ग्रोव कर सकते हूं इंडोर पे ग्रोव करने से क्या होते है पत्यों पर धूल जम जाती है तो आप इसको हमेशा ही इसको साफ करो तो आपके जो पत्या है वो देखने में भी बहुत ही खुबसूरत लगेंगे ग्लॉसी लगेंगे इतना ही आपको ध्यान रखना है यह है फ्रैंड्स एंथुरियम एंथुरियम के भी बहुत सरी वराइटी आपको मिल जाएंगे मेरी पास यह रड़ बाला है आपको पिंक वाइट और रेड में मिलेंगे यह तिन वराइटी में आपको मिलेंगे और जब इस प्लावरिंग हो दे बहुत ही खुबसूरत एकदम ही बहुत अच्छी तरीके से आपके इंडूर में ग्रोव हो जाती है इंडूर में है थोड़ी सी धूल जबी हुई है तो इसको साफ करना है अपते में एक बार आप पाने से इसके पत्तियों को साफ कर दो देखने में बहुत खुशुरत लगती है यह पत्तिया पैंडनस की इसको मैंने कटिंग से ग्रो किया था अभी इसकी साइट से कुछ खास उठा हुआ है टाइम नहीं मिल रहा है बिद्खुल ही इंडूर में रखा हुआ है और आप देख सकते हो कितने आसाने से कितने बरी भी हो चुकी है तो इसको अभी मुझे रिपॉर्ट भ कर दोंगे कुछ दिन बाद तो आप एंडनस को भी आसाने से अपने इंडूर के लिए चूज कर सकते हो नर्सेरे से अब इसको अभी ला सकते हो कहीं प्याप लगा दो इस चोटे से चोटे पॉट में भी यह चल जाती है लेकिन अगर देते हो तो अच्छे से ग्रो होती है यह तो यह स्पाइडर प्लांट है सुवाषव अब अपनी घर पे आसाने से ग्रो कर सकते हो हो फ्रेंड्स नहीं हारती में यह आपको मिलेंगे यह लिप्स जो है थोड़ सी लंबी है अच्छोटी लिपस वाला भी आपको मिलेंगी मेरे पास अभी एक वाराइटी की है त डिख स्पाइडोबर प्लांट को भी अपनी घरे एड़ कर सकते हो लिवस बहुत ऑंने काम नला सकते हो अभी थोड़ी सी बढ़ चुकी है तो आप इसको ग्रो कर सकते हो इंडियोर में आसाने से थोड़ी सी पानी का और इसकी सनलाट का अपको ध्यान रखना है हफते में एक बार आप इसको धूब दिखा दो तो इच्छी से चल जाती है यह है golden bamboo friends आप देखोगे कि office में या फिर कहीं भी आप देख सकते हो कुछ bamboo लगाया हुआ होता है यह वाला bamboo है cutting के द्वार आसाने से ग्रो हो जाती है इसकी जो leaves है वो भी golden color की और इसकी stamp भी golden color की हो जाती है देखने में बहुत ही खुश्रत लगती है तो आप इसको भी indoor कर सकते हो इंडूर पर रख सकते हो और इस प्लांट को आप लगा सकते हो cutting के द्वारा भी आसाने से ग्रो हो जाती है और सबसे अच्छी बात है यह जितने भी प्लांट में बता रही हो बहुत अच्छी और लो केरिंग प्लांट है उतना जादा देख भल नहीं करना बढ़ता सिर्फ आपको proper देख भल मालुम होना चाहिए यह नियोन पॉथोस है इसको गोल्डेन पॉथोस भी बोलते हैं यह भी बहुत खुपसुरत पत्यों वाला एक प्लांट है आप इसको हैंक कर सकते हो पॉट पर लगा सकते हो मेरी यह पॉट पर लगाया हुआ है तो इसको एक मौश्टिक देने की ज़रूत है अगर मौश् इस आप ईसपरागाच थे फ्रेंस एसपरागास की बहुत सारी वराइटी आपको मिलेंगे तो यह एक वराइटी है यह भी आप इन्डोर रख सकते हो आपको ब्राइट सं लाइट पे इसको रखना है अगर इंडियुर पे रखते हो तो लेकिन आपको तेज धुप में डि कर सकते हो बहुत ही हाड़ी प्लाइट यह कालधिया खी और एक विराइटि है इसकी जो लीफ की पीछे की जो पत्य है वो एड कलर की है और आसान ग्रूइंग प्लाइट है अब इसको भी ग्रूँ कर सकते हो को क्या नथी की आपको लगवग तीन-चार वैराइटि में। मेरी पास दो वेराइटी की है कैलतिया तो कैलतिया को भी आप अपने घर पे बहुत ही आसाने से एड़ कर सकते हो और बीच बिचे सभी प्लांटों को आप थोरे सी खली का पाने देते रहो तो प्लांट की खूपसरती बनती रहती है यह शैफ ले रहा है यह बेरिगटर लेंगे आपको सिर्फ ग्रीन में और यह वेडिगेटर है आसारे से ग्रो हो जाती है कम देखभाल में इंडूर में चल जाती है डिफेंड बेकिया को कौन फूल सकता है लेकिन इसको लगाने के लिए थोरी से आपको कैरफुल होना है अगर आपके घर पे बच्चे है या फिर पैट्स है क्योंकि यह थोरी से पॉजनस है तो डिफेंड बेकिया को फी आपको कर सकते हो आसानी से यह आपको लगबग दो वेराइटी में मिलेंगे नर्सरी में और थोरी सी आपको कैरफुली इसको लगाना है बहुत खुबसरत प्लांट है कटिंग की दौरा स्टे आसाने से अभी स्टे जया है और भूट क्वश्रत प्लांट है और बहुत अच्छी और प्यूरिफायर भी है एक पर आप इसको लगा दो आपके प्लांट अच्छे से चल जाती है जब लगाया थि अवश्रावर की थी बाहर रखा है तो यह ग्रीन कलर की हो चुकी है यह के अंदर आसाने से ग्रो कर सकते हो या फिर बैलकोनी गार्डनिंग में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो यह ड्रेसेना की एक वेराइटी है इसकी जो लिफ की लिफ की कलर है आप देखो येलो और ग्रिन में है इसकी पत्या थोड़ी सी चौरी होती है तो बहुत खुब लगपक दो तीन वेराइटी है यह इंडोर में आसाने से चल जाती है बहुत ही खुब सुथ प्लाइन है फ्रेंड्स यह ड्रेसेना की और एक वेराइटी है अब देखो इसकी लिफ की कलर देख सकते हो कटिंगे दोर आसाने से ग्रो हो जाती है और पत्तिया कितने ग्लॉस नहीं अब के लिफ्ण से लग रही है यह आउट्डोर भी चल जाती है एंडोर फी चल जाती है तो आप इसको इंडोर पर फिंडोर कर सकते हो आप इसको कर सकती हो कि यह हैं वंडरिंग जीओ और असन ग्रूइंग प्लांटों में अगर बात करूं तो यह एक बहुत ही खुश्रत प्लांट है कि इसको आप आसने से अपने घर में ग्रो कर सकते हों कि कटिंग की द्वार आसने से ग्रू हो जाती है चोटे से छोटे कटिंग भी अगर आप इसको लगाते हों तो इसकी कटिंग लग जाती है अगर आप बाहर लगाती हो तो ग्राउंड कवर में भी यह काम आती है फ्रेंड्स यह है ड्रेशिना की और एक वराइटी यह वाइट और ग्रीन में हैं कटिंग के द्वार आसने से ग्रो होती है इंडोर आउट्डोर दून तरफ ही यह चल जाती है तो आप इसको ग्रो कर सकते हो यह सॉंग ऑफ इंडिया है और सॉंग ऑफ इंडिया बहुत ही खुबसुरत प्लांट है आप देखो इसके लिए बहुत ही खुबसुरत है इसको भी आप ग्रो कर सकते हो कटिंग के द्वार आसने से यह ग्रो हो जाती है छोटी से छोटी कटिंग भी आप इसके लगा सकते और ये शुके खास बात है कि आप इसको पाने में भी ग्रो कर सकते हों कि ये ड्रेशी नम अजिनाटा है फ्रेंज की अदूर में मैंने इसको बारादा की साइड में में रखा है थोड़ी से बड़ा पॉट में इसको दे दिया तो तो इसकी साइट से कुछ ट्राइंगल हार्ट की कटिंग मैंने लगा रखी है ताकि जो पॉर्ट ना दिखे यह भर जाए तो इसको भी आप आसाने से ग्रोग कर सकते हूँ यह पाम है फ्रेंड्स यह एरिका पाम है जो कि बहुत ही खुबसुरती बरहने में वदद करती है आपके घर की अंदर की एर पेडिफाइंग प्लान भी है तो आप इसको भी घर के अंदर आप इसको ग्रोग कर सकती हो एक बार अगर आप लगाते हूँ तो थोड़ी से क्यार करने से एक प्लान से धेर सरी प्लान भी बन जाती है और बहुत ही खुबसुरत प्लान है आसाने से प्रोग हो जाती है यह singhonian हम है इसको arrowhead भी बोलते हैं, इसकी शरीफ की कारण इसको arrowhead भोलते हैं इसकी दो या तिन कलर आपको मिल जाएंगे market में मेरी पास दो कलर है, इसकी पिंग कलर की variety भी बहुत ही खुबश़रत होती है तो आप इसको भी अपनी घर पे अपनी गार्डन में इंडूर गार्डन में एड़ कर सकते हो आप इसको हैंग भी कर सकते हो देखो यहां और एक वराइटी है सिंख्रुनियम की आप देख सकते हो यह ग्रेन और वाइट की कॉम्बिनेशन में है छोटी सी cutting में ने लगाए थी और ये बहुत अच्छे से ग्रू हो रही है अगर बात करूँ फ्रेंज देखो पत्यों की ये बड़ अफ परड़ाइस है अगर आप इसको अंदर रखते हो तो इस पर फ्लावर नहीं होंगे लेकिन इसकी पत्यों की खूपसरती आपको बहुत अच्छे लगेगी ये ब्रैट साइनलाइट पे ही चल जाती है लेकिन बहुत ही खूपसरत लगती है और आप अगर पत्यों की खूपसरती चाहते हो तो आप इसको घर के अंदर रख सकते हो अगर फ्लावर चाहते हो ताप इसको सब्सक्राइब सब्सक्राइब में रखते हैं यह मदर ऑफ थाउजन है आप देखो इसकी जो अब देखो ध्यान से देखो यह प्लांट पता नहीं क्यों मुझे बहुत ही खूपसरत लगती है आप देखो साइट से एक एक बेबी प्लांट एक सेपरेट प्लांट है इसलिए इसको से सिर्फ रख दो मिट्टी की टच आने से ही यह प्लांट बढ़ जाती है गुरू हो जाती है देखो चारों तरफ से मालूम होता है कि माला पहन के रखा है कितनी खूपसरत प्लांट है तो नेचर भी अजीब है इत्किंटे सुहाद इसके जो क्रिटिवीटी है मैं क्या बोलू बहुत ही कि मिलूथ खूपसरत है आठेखो एक एक प्लांट की खूपसरती अलग-अलग है यह स्टेक प्लांट की वराइटी है यह स्टेक प्लांट की एक वराइटी है इसके लिए आप देख सकते हो एक इजी ग्रूइंग प्लांट है एर प्यूरिफारिंग प्लांट भी है इसको बदर इनलो टांग भी बोलते हैं इसको बहुत सारी वराइटी में आपको मिलेंगे बिना धूपन के बिना केर के किसे भी प्रकार के क्यार कि आप इसको अंदर लगा दो यह बहुत चीज़ चल जाती है मेरी प्लांट से बहूत सारे प्लांट अभी हो गई है देखो multiply हो चुकी है अलग-अलग करके सभी को लगा दूंगे यह और एक बाराइटी है चोटा रहता है और आप देख सकते हैं कि इतना खुबसुरत लग रहा है देखने में फ्रेंज यह जो है यह है देखो मनेपलान के एक ब्राइटी है जो green मनेपलाट होती है यह पोथ्थों और अच्छी सी अभी ग्रूंख हो रही है मॉश्टिक में यह भी अपने आपको पकर लिया है और यह भी कटिंग की दो अराजने से गुरू हो जाती है और देखो इस तरह की से नौड एरिया से जो रूट निकलती है अगर आप इसके मिट्टी पे दबा दो गुरू हो जाती है यह मॉन्स्टेरा है जो कि यह भी मिडल में HOLE की हुई है लेकिन इसकी जो शेफ है नैचरल अशिए है कितनी खुबस्रत पत्या है कि यह उना के दौरा आसाने से इंडर्व हो जाती है यह एक मैं आइग सारे आपको में लेंगे और मेरी पास यह वाला है अपको बहुत अच्छी इंड़ोड़ प्लांट है आप इसको भी घर के अंदर आसाने से